सो हे गाइज, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं nda exam की एक प्रैक्टिकल स्ट्रेटजी के बारे में, जिसे अगर आप आज से फॉलो करते हो तो अभी से पढ़कर भी आप NDA written exam को क्रैक कर सकते हो। जी हाँ गाइज, अगर आप पहले से पढ़ रहे हो तब तो कोई बात ही नहीं है फिर तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट एग्जाम की स्ट्रेटजी को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको NDA written exam का एक ब्रीफ इन्फो दे दूँ, जिससे कि अगर आपका कोई फ्रेशर भाई भी यहाँ पे है तो उसे भी कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइज, सबसे पहले nda exam के पैटर्न की बात कर लेते हैं तो ऑब्जेक्टिव पेपर होता है, ये सबको पता है। अब यहाँ पे दो पेपर होते हैं हमारे ढाई ढाई घंटे के। फर्स्ट पेपर होता है हमारा मैथमेटिक्स का एंड सेकंड पोर्शन होता है हमारा जीएटी का। अगर हम जीएटी को भी सब्जेक्ट वाइज डिवाइड करना चाहें तो तीन पोर्शन में डिवाइड कर सकते हैं, इंग्लिश, साइंस एंड जीके। ठीक है, अब मार्किंग स्कीम के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले टोटल मार्क्स होते हैं हमारे पास 900 मार्क्स, जिसमें से हमारे maths के मार्क्स होते हैं 120 क्वेश्चन आते हैं मैथ में, जिसके 300 मार्क्स होते हैं, मतलब प्लस फाइव बाई टू मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है। एंड इसकी निगेटिव मार्किंग की बात करते हैं तो इसका वन थर्ड निगेटिव मार्किंग होती है। इंग्लिश का एग्जाम होता है इसी तरह 50 क्वेश्चन 200 मार्क्स के आते हैं। जीके 100 क्वेश्चन 400 मार्क्स के आते हैं। तो जीके में हमारा साइंस भी होता है, जिसमें साइंस में 50 क्वेश्चन आते हैं, जीके में 50 क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तो एंड जीके पोर्शन की स्पेशली बात करते हैं तो यहाँ पे हमको राइट ऑप्शन के लिए प्लस फोर दिया जाता है एंड निगेटिव ऑप्शन के लिए, मतलब अगर रॉन्ग हो जाता है आंसर तो निगेटिव वन थर्ड हो जाता है, means four by three, negative four by three, one point three three आएगा। ठीक है, समझ लेना इसको। अब बात कर लेते हैं हमारा इस स्ट्रेटजी के तहत हमारा क्या गोल होने वाला है, स्कोर क्या होने वाला है, मिनिमम स्कोर कितना होने वाला है। तो देखो, सबसे पहले maths में आते हैं one twenty question, one twenty questions. ठीक है, वन ट्वेंटी क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें हमारे गोल के अकॉर्डिंग हम करेंगे सिक्सटी क्वेश्चंस को टारगेट, मीन्स यहाँ से हमारे मार्क्स बन जाएंगे वन फिफ्टी। ठीक है, ये हम एक मिनिमम स्कोर मान के चल रहे हैं। इसके बाद इंग्लिश होते हैं हमारे फिफ्टी क्वेश्चन, जिसमें से हम थर्टी क्वेश्चंस को टारगेट करेंगे एंड उनके मार्क्स अगर कैलकुलेट करेंगे तो वन ट्वेंटी मार्क्स हो जाएंगे। इसके बाद हम साइंस में भी फिफ्टी क्वेश्चन में थर्टी क्वेश्चंस को टारगेट करते हुए चलेंगे, जिससे कि हमारे वन ट्वेंटी मार्क्स यहाँ से हो जाएंगे। एंड इसके बाद अगर हम जीके पोर्शन को करते हैं तो जीके पोर्शन में फिफ्टी क्वेश्चन होते हैं, जिसमें से हम केवल ट्वेंटी क्वेश्चंस को टारगेट कर रहे हैं, जाकि आप इनमें से अगर किसी में गड़बड़ करते हो तो यहाँ पे अपने मार्क्स इंक्रीज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारे मार्क्स हो जाएंगे एट्टी। अगर हम सबको समअप कर देते हैं इन मार्क्स को तो हमारे पास टोटल मार्क्स निकल के आते हैं गाइस, टोटल मार्क्स हमारे पास निकल के आते हैं वो फोर सेवेंटी, जो कि यार एक अच्छा स्कोर माना जाता है nda में मेरिट क्लियर करने के लिए। फिर चाहे आप एयरफोर्स, नेवी या आर्मी, किसी के भी लिए प्रेफरेंस दो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी स्ट्रेटजी को, जिससे कि आप इस मार्क्स को गेन कर सको, मिनिमम इन मार्क्स को गेन कर सको। तो सबसे पहले बात करते हैं maths की। तो maths में अगर आपको नहीं पता तो maths में फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन ईजी आते हैं। ईजी मीन्स क्या होता है कि वो डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड आते हैं या फिर फार्मूले में वैल्यू रख के या कुछ भी थोड़ा बहुत सा फॉर्मेट में चेंज करके आप उस क्वेश्चन को कर सकते हो। अभी इनकी तैयारी कैसे करनी है उनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले मैं बता दूं कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन maths की स्ट्रेटजी की एक स्पेशल वीडियो मैं पहले से बना चुका हूं, तो ऊपर आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगी, आप अभी जाकर देख सकते हो। अदरवाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वीडियो के लास्ट में जाकर भी उसको देख सकते हो, जहाँ पे मैंने बताया हुआ है कि इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन से हैं। बट अभी बात इंपॉर्टेंट चैप्टर की नहीं है, आपको तैयार कैसे करने हैं ये फिफ्टी परसेंट ईजी क्वेश्चन, जिससे कि आप सिक्सटी क्वेश्चन को टारगेट कर सको। तो चलिए बात कर लेते हैं इसकी। सो गाइज, आपका टारगेट फाइव आवर्स आप फॉलो करोगे maths में सिक्सटी क्वेश्चंस को सही करने के लिए। टारगेट फाइव आवर्स क्या है, आपको फर्स्ट एक आवर में चैप्टर की थ्योरी करनी है। भैया एक आवर में चैप्टर की थ्योरी करना तो पॉसिबल ही नहीं है आप कहोगे। तो जी हाँ गाइज, एक आवर में चैप्टर की थ्योरी करना पॉसिबल नहीं है, बट आपको एक ब्रीफ इन्फो ले लेना है चैप्टर का कि ये ये चैप्टर में है, हमको यहाँ पे ये फार्मूला है, यहाँ पे ये फार्मूला है, यहाँ पे ये फार्मूला है। अब पहले दो घंटे में आप क्वेश्चन सॉल्विंग करोगे, मतलब पहले एक घंटे में आपने ने क्या किया, चैप्टर की थ्योरी कंप्लीट देख ली। फिर सेकंड जो दो आवर रहेगा, दो आवर का टाइम रहेगा, उसमें आपने क्या करना है, क्वेश्चन सॉल्विंग। अब ये क्वेश्चन सॉल्विंग करने का भी एक स्पेशल तरीका है। आपने क्या करना है, इसमें माइंड चलाना है। मीन्स क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन में अपना माइंड चलाया कि इसमें यहाँ से ये फॉर्मूला लग सकता है। फिर आपने चैप्टर की जो थ्योरी पढ़ी है वहाँ से जो फार्मूला नोट्स बनाए उसमें से आपने देखा कि ये फार्मूला लगा के हम ये क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आपको दिमाग चला चला के क्वेश्चन करने हैं। अब आपके पास थर्ड का जो मेरा दो आवर का टाइम स्लॉट होगा, इसमें क्या करना है, आपके पास जो भी एक सॉल्व पी वाई क्यू की बुक हुई, सॉल्व पी वाई क्यू की बुक, वहाँ से आपको chapter wise P Y Q देखने हैं एंड उनका सोल्यूशन देखना है। जी हाँ गाइस, सोल्यूशन देखना है। अगर आपको उसमें से किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है तो आप उसे सॉल्व कर सकते हो, अदरवाइज आपको क्वेश्चन देखने हैं एंड इन टू आवर्स में आपको करीबन फिफ्टी क्वेश्चन देख लेने हैं, ठीक है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि आप लास्ट में तैयारी कर रहे हो एंड इससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। जी हाँ गाइस, ठीक है। तो अगर इंपॉर्टेंट इसकी बुक की बात करते हैं तो आपको टेलीग्राम पे बुक मिल जाएगी पी वाई क्यू की, सॉल्व पी वाई क्यू बुक, ठीक है। तो जाके ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का नाम है अननोन टीचर, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है। अब बात करते हैं इसके बाद maths में कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो कि आपको फॉलो करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो maths के इंपॉर्टेंट टिप्स की बात करते हैं तो नंबर वन टिप्स की बात आती है try to solve question in one attempt. जब आप गाइस सेकंड स्लॉट, सेकंड जो टू आवर्स का स्लॉट है उसमें क्वेश्चन कर रहे होगे तो उसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपको क्वेश्चन एक अटैम्प्ट में करना है। बहुत बंदे क्या करते हैं कि सिली सिली मिस्टेक्स करके उनको चार पाँच ट्राई करने पड़ते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने पे। तो आपको क्या करना है, फोकस करना है कि क्वेश्चन एक बार में ही हो। अगर वो एक से ज़्यादा टाइम लगा रहा है तो आपको मेन पेपर में दिक्कत हो सकती है, इसलिए ट्राई करो कि एक ट्राई में हो जाए। And take at least one mock paper in a week. Week में एक मॉक पेपर ज़रूर से ही देना है आपने, प्रीवियस पेपर भी दे सकते हो आप इनकी जगह पे। नंबर थर्ड पॉइंट आता है मेक फार्मूला नोट्स। आपने डेली फार्मूला नोट्स बनाने, जो भी चैप्टर आप रिवाइज करोगे उसके फार्मूला नोट्स ज़रूर से ही बनाने हैं एंड उनको मॉर्निंग में रिवाइज भी कर लेना है।
नंबर फोर टिप की बात आती है read each and every chapter. बहुत सारे टीचर्स आपको मिल जाएंगे कि आपको जो चैप्टर आपके वीक है उनको आप छोड़ सकते हो, जो स्ट्रॉन्ग है उन पर फोकस करना है। बट मैं आपको ये एडवाइस दूंगा कि यार आप एवरी चैप्टर रीड करो, मीन्स आपको कोई भी चैप्टर छोड़ के नहीं जाना, क्योंकि छोड़ने में क्या होता है ना कि अगर कोई भी फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन भी आ गया ना तो आप वहाँ से गड़बड़ कर दोगे। तो अभी आपके पास इतना टाइम है कि आप सभी के सभी चैप्टर कम से कम फार्मूला तो देख सकते हो। जैसे मान लो कि आपको थ्री डी ज्योमेट्री बिल्कुल नहीं आती, तो आपने क्या किया कि यहाँ पे जाके थ्री डी ज्योमेट्री में आपने फार्मूला फार्मूला देखे, क्योंकि यार देखो होता है क्या कि कभी अभी आप अगर आप बिना छोड़ के चले जाओगे तो आप सिंपल से सिंपल क्वेश्चन जस्ट लाइक कि आपको पॉइंट पुट करना है क्वेश्चन में, तो वो वाला क्वेश्चन भी आप छोड़ दोगे। तो ऐसी गलती आपने नहीं करनी है, हर एक चैप्टर को पढ़ना है, भले ही आप उसके फॉर्मूले ही पढ़ो। अब बात करेंगे इसके बाद इंग्लिश की। सो गाइज इंग्लिश की स्ट्रेटजी बताने से पहले मैं आपको इंग्लिश का एक बार कोर्स बता देता हूँ। तो इंग्लिश में हमारे स्पॉटिंग एरर्स आते हैं, रीऑर्डरिंग आती है। रीऑर्डरिंग मतलब आप कह सकते हो words in arranged manner, synonyms antonyms आता है, वोकेबलरी आती है जिसमें इडियम्स फ्रेज आता है, cloze test means filling the blanks कह सकते हो आप, कॉम्प्रिहेंशन आता है। एंड इसके अलावा एक चीज़ और आती है जो कि बिल्कुल से भी इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको कहते हैं सेंटेंस इंप्रूवमेंट, जो कि आजकल नहीं आता, तो उसको आपको फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। अगर बात करते हैं इसमें से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं, तो मेरा स्पॉटिंग एरर हर साल देखने के लिए मिल रहा है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Synonyms antonyms most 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 important है। उसके बाद बात करते हैं तो वोकेबलरी इंपॉर्टेंट है। अब वोकेबलरी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि वोकेबलरी और सिनोनिम्स एंटोनिम्स लगभग मैच करते हैं, एंड स्पॉटिंग एरर्स के तो क्वेश्चन दस आते ही आते हैं हर साल। अब अगर इसमें से ईजी टॉपिक्स की बात करें कि इनमें से ईजी टॉपिक्स कौन से हैं, तो रीऑर्डरिंग जब भी आएगी आपको दस नंबर देके जाएगी, मीन्स दस क्वेश्चन आप इसके सही करोगे फोर्टी मार्क्स हो जाएंगे, ठीक है। सिनोनिम्स एंटोनिम्स ईजी टॉपिक्स में काउंट करता हूँ, कॉम्प्रिहेंशन ईजी टॉपिक होता है। अब मैं आपको बताता हूँ इसको पढ़ना कैसे है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। सिनोनिम्स एंटोनिम्स वोकेबलरी तीनों मिला के आपको डेली वन आवर मॉर्निंग में या लेट नाइट, टाइम मैटर नहीं करता, आप कभी भी जब भी आपका इंटरेस्ट है आप पढ़ सकते हो, ठीक है। आपको होल ईयर मीन्स जितना टाइम बचा हुआ है उसमें पढ़ना कैसे है, क्या पढ़ना है, आपको स्पॉटिंग एरर्स के परमानेंट लेक्चर्स देखने हैं, मीन्स प्रॉपर वे में इसकी स्टडी करनी है। इसके बाद, इसके बाद आप फिक्स्ड प्रीपोजिशन देखोगे, इनको पढ़ने की कोई स्पेशल ज़रूरत नहीं है। आप फिक्स्ड प्रीपोजिशन देखोगे तो मैंने क्या पढ़ा, क्या बताया आपको पढ़ने के लिए, आपको क्या देखना है, स्पॉटिंग एरर्स जिसको आप सिंटैक्स भी कहते हो उसके प्रॉपर लेक्चर्स और फिक्स्ड प्रीपोजिशन का प्रॉपर लेक्चर, ठीक है। इसके बाद आप synonyms antonyms vocabulary daily one hour करोगे। अब देखो इनमें इंटरेस्ट लाने के लिए भी एक परमानेंट फैक्टर होता है, वो क्या है कि जब भी आप इनको पढ़ो तो ज़रूरी नहीं है कि सिनोनिम्स में सिनोनिम्स देखो, बट जो वर्ड आप पढ़ोगे ना, जो वर्ड आप पढ़ोगे उसकी मीनिंग देखोगे, उसका सेंटेंस में यूज़ देखोगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे आपकी उसमें इंटरेस्ट भी डेवलप होगा। इंग्लिश में बस आपको इतना करना है एंड इंग्लिश का पेपर करने की एक शॉर्ट ट्रिक भी होती है जिससे कि आप एक अच्छा गेस लगा सकते हो, बट वो ट्रिक आज मैं नहीं बताऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो में आप उसको जान सको, ठीक है। तो अब इंग्लिश में आपने इतना ही करना है। अब बात करते हैं साइंस की। तो साइंस में होता है मेरे तीन पोर्शन। साइंस में होता है मेरा तीन पोर्शन, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जिसमें कि एक एनालिसिस के से अगर हम बात करते हैं तो फिजिक्स में आते हैं मेरे twenty to twenty five question, chemistry में आता है thirteen to seventeen question, biology में आता है टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चन, ठीक है। ये केवल एक एनालिसिस है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ये वेरी भी कर सकता है। बट अगर आप बात करते हैं इसको कैसे पढ़ना है तो बेस्ट बुक्स का मैं एक वीडियो बना चुका हूँ जिसकी लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगी, अगर अभी देख सकते हो या फिर वीडियो के बाद में डिस्क्रिप्शन में जाके देख लेना, ठीक है। अब देखो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की बात करते हो तो ये बिल्कुल ही बेसिक लेवल की आती है। अगर आप फर्स्ट ईयर इंटर अच्छे से या एक एक चैप्टर आपने पढ़ा हुआ है, केवल पढ़ा हुआ है, कोई अच्छे मतलब ज़रूरी नहीं कि आप उसको जेईई मेन के लेवल से पढ़ो या एयरफोर्स के लेवल से पढ़ो, बट आपने पढ़ा हुआ है तो आप इसके क्वेश्चन ईजिली कर सकते हो। फिर भी पढ़ने के लिए आप नाइन्थ टेंथ की एनसीईआरटी एक बार पढ़ लोगे तो बहुत ही अच्छा आपका पेपर हो जाएगा। इसके अलावा और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। एंड मैं अपनी बात बताऊं तो बायोलॉजी में मेरी बिल्कुल भी मेरे को बायोलॉजी नहीं आती थी एंड पेपर के तीन दिन पहले केवल मैंने बायोलॉजी पढ़ी थी एंड मेरे फोर्टीन क्वेश्चन आए थे उस साल पेपर में एंड मेरे फोर्टीन में से फोर्टीन क्वेश्चन सही थे। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना ईजी होता है बायोलॉजी पोर्शन। तो आप इसको डेली अगर फिफ्टीन मिनट्स भी देख लेते हो एंड टेंथ की नाइन्थ की कंप्लीट कर लेते हो बायोलॉजी, तो इससे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। बट मेरी तरह मत जाना कि लास्ट के तीन दिन में ही पढ़ा, क्योंकि वो एक गेस भी हो सकता है एंड माइंड का भी कुछ गेम हो सकता है, ठीक है। अब बात करेंगे इसके बाद जीके की। सो गाइस बात कर लेते हैं अभी जीके की। तो जीके में हमारे आते हैं five subjects, first history, second geography, third polity, fourth economics and fifth current affairs. तो इन पांचों को अलग अलग कैसे तैयार करना है इसके बारे में स्ट्रेटजी के ऊपर बात कर लेते हैं। तो फर्स्ट सब्जेक्ट आता है हमारे पास हिस्ट्री। तो हिस्ट्री हमारे दो तरीके की होती है, पहली होती है मॉडर्न, पहली होती है वर्ल्ड हिस्ट्री एंड सेकंड होती है इंडियन हिस्ट्री। वर्ल्ड हिस्ट्री पे आजकल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कम आते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इंडियन हिस्ट्री को कैसे तैयार करना होता है। इंडियन हिस्ट्री को अगर हम पार्ट वाइज में डिवाइड करना चाहें तो फर्स्ट पार्ट आता है हमारे पास एंशियंट हिस्ट्री, फिर आता है मेडिवल हिस्ट्री एंड थर्ड आता है मॉडर्न हिस्ट्री। अगर आपको नॉलेज गेन करना होता तो आप first ancient, second medieval and third पे मॉडर्न को पढ़ते हो। बट क्योंकि हमको NDA में स्कोर पे फोकस करना है, मीन्स मोस्ट स्कोर करना है, तो पहले हम मॉडर्न पढ़ेंगे, फिर मेडिवल पढ़ेंगे एंड फिर एंशियंट पढ़ेंगे। तो अभी के लिए आप मेडिवल एंड एंशियंट को इग्नोर कर सकते हो और मॉडर्न पे फोकस करना, क्योंकि मॉडर्न से हमारे दस से बारह क्वेश्चन आते हैं, मेडिवल से तीन से चार क्वेश्चन आते हैं एंड एंशियंट से केवल दो और तीन क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो मॉडर्न पे आपको फोकस करना है। मॉडर्न पे भी कुछ टॉपिक होते हैं जिनमें आपको मोस्टली फोकस करना है, जैसे revolt of 1857, East India Company arrival, Indian National Congress and Gandhian era and freedom struggles, ठीक है। तो इनके ऊपर आपको मोस्ट प्रॉब्ली फोकस करना है एंड कौन सा टॉपिक किस सब्जेक्ट में इंपॉर्टेंट होते हैं इसके ऊपर अलग से मैं वीडियो बना दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से ही कर लेना, ठीक है। आप देखो बात करते हैं इसके बाद जियोग्राफी की। तो जियोग्राफी हमारी दो तरीके की होती है, एक world geography and second Indian geography. तो वर्ल्ड जियोग्राफी से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कम सॉरी इंडियन ज्योग्राफी से क्वेश्चन इस समय बहुत कम आ रहे हैं। वर्ल्ड ज्योग्राफी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस में आपको रखना है एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी को आपको टॉपिक वाइज नेट पे सर्च करके पढ़ना है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इंडियन ज्योग्राफी में आपको रिवर्स इनके बारे में थोड़ा बहुत सा नॉलेज लेते रहना, बाकी इंडियन ज्योग्राफी से क्वेश्चन इस समय बहुत कम आ रहे हैं तो इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना। वर्ल्ड ज्योग्राफी मोस्टली फोकस करना है। इनमें से कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है इनके ऊपर अलग से वीडियो आ जाएगी एंड बेस्ट बुक्स की वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ, ठीक है। अब इसके बाद बात आती है हमारी पॉलिटी एंड इकोनॉमिक्स की। तो पॉलिटी एंड इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स का तो सिलेबस बहुत वास्ट है, बट आप पॉलिटी के लिए क्या कर सकते हो, इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ सकते हो। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग से वीडियो आ जाएगी तो उसकी टेंशन नहीं लेना। बट पॉलिटी इकोनॉमिक्स अगर आप फर्स्ट ईयर एंड इंटर की एनसीईआरटी से कवर कर लेते हो तो वो मोर देन इनफ है, इसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती। पॉलिटी में इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो हैं वन टू फिफ्टी वन है एंड फिर उसके बाद amendments, emergency, central state relationship, prime minister, इनके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लेते हो तो अच्छा हो जाता है, ठीक है। अब बचता है हमारा करंट अफेयर्स का पार्ट। तो पिछले वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ कि करंट अफेयर्स आपको कहाँ से पढ़ना है, बट मैं आपको आज वेबसाइट भी बता देता हूँ जहाँ से आपको पढ़ना है। तो आपको जागरण जोश वेबसाइट है, उससे आपको मंथली एनालिसिस, वीकली एनालिसिस वाले पोर्शन को पढ़ना है, जिससे कि आपका कंप्लीट क्वेश्चन करंट अफेयर्स का हो जाएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।